वेल्कम बेक ट्यू बाई नीको पड़ाई यदी हजूर हरूले हमरो चैनलाई सब्सक्राइब गरणों बाचाहिने बनी गरदीनू हो सही लई आप पड़ाउ ला पड़ाई सब्सक्राइब गरदीनू लाइक पिनी गरदीनू कॉमेंट पिनी गरदीनू आप पड़ाउ ला पड़ाई स्टाट गरआउ इग्जैमिन दे सेंट्रल आइडिया देट फ्रैंक विशिस्टू कन्वे इन दे स्टोरी कॉंसेप्चुल फ्रूट रायो क्वेश्चन टू टू थाउजन सेवन्टी एट मा पनी आयको चाहना रायो सेप्टर देखी धेरी जैसो क्वेश्चन सरू आउं देना तरह फेरी क्वेश्चन ले इंक्लूड करना को लागी सु आंसर बुजन बंदा अगाडी यो बुजन धेरे इंपोर्टन छा कि यो क्वेश्चन ले भन्ना के खोजे को छा रहाम रो सदय यो प्राप्लम हुन छा कि हामिले एक्जाम देने समय मां क्वेश्चन लाइए न बुजी के चाहो आनसर लेक देन छाओं रहायस क्वेश्चन मां हमिले ले क्वेश्चन ले इंसर रूट कता को सेंट्रल आइड्या लाइ लेकनू पर छा जुन थाईसा फ्रेंक थाईसा फ्रेंक को न यहाचर की राइटर ले व्यक्तगा ना चाहनू छाहान न सु दा आँसर इस इन interest in various ways, a mentally handicapped daughter is the one who, in the end, teaches her father a lesson about the emptiness of virtual reality. तो ये सोट स्टोरी मा एवटा फादर छन, जसली रिसेंटली मा एवटा इंटरनेट मा एवटा वेबसाइट को बारे मा पत्ता लगाये कछन, जसमा एवटा मानिस ले वर्चौल चीज अरू बनाऊना सक्ष, और उनले आफनी सिरीमती रा छोरा छोरे लाई, बिभिन्न तरी का ले आफनों एवक्साइट मेंट लाई व्यक्त गर्णा चाहां छन, तर तिनकी सिरीमती रा तिनको छोरा ले तेसमा कोनोई-पनी प्रकार को इंटरस देखाऊ देनन, तर तिनकी छोरी जसको नाम ग्रेटा हो, तिनले मात्रा त्यों वेबसाइटमा इंटरस देखाऊं छ The story raises questions about the benefits of the internet. The message that Frank wishes to convey is that the internet may at first appear exciting and full of possibility but the virtual reality that it provides is never as real and useful as reality. Frank is poking fun at the excitement and sense of awe that the new users of the internet often experience. So, the story is that the internet can be found in the case of the internet. The message is that the internet is full of possibilities, which means that the connection between the virtual reality and the reality is very useful. The internet can be found in the new users of the internet and the excitement and the pain and the pain. जो यो थी यो conceptual fruit chapter को योटा question रहा दी हाजू रहू लाई यह chapter को full summary चाहिए छा बने माई ले description box मा लिंक खाल दिन चू रहा जो रहू ले तिया गवयरा तियो chapter लाई पढ़ना सकनो ने छा so if you want then you can so the second question is what main idea is the writer trying to communicate so you question chapter number first American values and assumptions देखी लिएगो so you question मा की सुदना खोजे शा बने writer ले कुन main idea लाई communicate गरना खोजे रहे कशन रा main idea बने को मुख्य विचार communicate बने को संचार so the answer is the most important thing to understand about Americans is probably their devotion to individualism the fundamental value of a free self-reliant individual is closely related to all the other cultural values Elton discusses and helps explain many aspects of US behavior and thinking for example child rearing, independence and personal freedom, heroism, common idiomatic expressions, competition, privacy and communication style so ab answer लाई पने नेपाली मां बुजाँ होई था, American अरुको बारे मां बुजना को लागी सबई बन्द महत्वा पूर्णा को रसायद individualism को पड़ती तिनी अरुको भक्ती नहीं अव मैले हजुर अरुले भनने छो individualism बने को क्यों individualism बने को the quality of being different from other people and doing things in your own way येसको मतलब ये हो कि अन्ने व्यक्ति अरु भन्दा फराख होनु रा आफनो तरीकाले काम गरनु येस लाईने के मनींच इंडिविडुआलिजम बने छा रा एल्थनले अगाडे बन्नुन छा कि एवटा स्वतंत्र आत्म निर्भर व्यक्ति को मौलिक मूल्य मौलिक मूल्य भनेको फॉंडामेंटल वैल्ल्यू अन्ने सबै कल्चरल मूल्य अरुसंगा क्लोजली सम्बन्दे छा एल्थनले अमेरिकन बिहेवियर रा थिंकिंग का धिरे एस्पेक्ट्स अरू मींस पक्षा हरू लाई डिस्कस रा एक्स्प्रेन गरना मदद गर्चन रवा बोजाओं की गेरी यल्थेन ले कुन-कुन एस्पेक्ट्स मीन्स पक्षा हो लाई डिसकस रा एक्स्प्रियन गर्ना मदद करशन रफर्स्ट पक्षा हो बाल पालन पोशन बाल पालन पोशन लाई इंग्लिश माँ चाइल्ड रियरिंग भनें छा चाइल्ड रियरिंग भनेंगो की अमेरिकन सरूले आफना बच्चा रूले का सरी हुर काउँ छन सेकेंड पक्षा हो इंडिपेंडेंस इंडिपेंडेंस रो पर्सनल फ्रीडम इत मीन्स की अमेरिकन सरूले इंडिपेंडेंस रो पर्सनल फ्रीडम लाई कती महत्वा देंशन फोर्थ एस्पेक्ट हो हीरोईजम हीरोईजम भने को वीर्ता अमेरिकन सरूले इसता मानेस लाई हीरो ठांचन जसले कसे को सहारा नौ लेरा केई गरे छा एकले केई गरे छा जस्ते जस्टिन बीवर तीने अरको धेटे रेस्पेक्ट गर्शन सो नेक्स्ट हो कॉमन इडियोमेटिक एक्सप्रेशन अमेरिकन सरूले केई सामाने मुहावरे पूर्ण अभिवेक्तिको पनी पर्योग गर्शन से अमेरिकन बीवेटिक गर्शन अभिवेटिक एक जस्टेशन ना को लागि फिरी नेक्स वो कॉम्पिटिशन प्रविश्य रा कम्यूंकाशन इस्तायल अल्थन ले इनी आस्पेक्स अरूलाई means competition, privacy, communication जस्ता अस्पेक्स अरूलाई पनी बिद दे सेंटेंसेज इन दे चैप्टर अमेरिकन गैलिवस अन्जम्शन्स ग्यारी अल्थन मिन्टेंस देट सो येस क्वेश्टन मां सोधना चाहे को क्वेश्टन यह हो कि रीडिंग मां रीडिंग भने को येस चैप्टर मां एल्थन ले मुख्य कुरा के राक्षन उनले आइडिया लाई एक वा दुई सेंटेंस मां सबमराइज गरनू पर चाहे रहा हाई मेले येस आंसर आफनु वर्ट्स मां पनी लेखनू पर ने छा रांसर को स्टार्टिंग को सरी भन्ने कुरा पनी यू क्वेश्टन मां मैं मैंसन चाहे यू कंपर सरी नहीं हमेले पर ने ही रहा हाई था आउसर इस इन डिस चैप्टर अमेरिकन वाल्यू और अजंप्शन संग्तेंस थे इंडियू अंतू इंडियू पर चाहे यू बज रहा हाई ता ब्ली फोर्ट्स आंसर ने वह पनी बुज हा हाई ता आउसर मां की बन ना खो जे चांवने अमेरिकन प्रकृती संगा रा मानिस अरुको रिलेशन संगा पनी संबंदित छा तिसेले यदी संगा प्रकृती संगा पनी संगा पिका राइटर को भनाई अर्याँ फिर्टर को नाम कियो गैरी अल्थन तुर आज अको लागी मेरों वीडियो मन परेपार प्लीज लाइक कॉमेंट श्रीयों रा सबस्क्राइब गड़ने ना भूलने हो ला थेंक्स वर बॉचिंग